महँगाई के मोर्चे पर भले ही देश के लोगों को परेशानी हो रही हो, लेकिन share bazar पर इस परेशानी का कोई असर नहीं दिख रहा है। पिछले लगातार तीन सत्रों से बाजार में तेजी देखी गई है और आज भी बम्बई स्टॉक एक्सचेंज का सेंसेक्स तिरानवे अंक और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का NIFTY तैंतीस अंकों की तेजी के साथ बंद हुआ। अमेरिका और चीन के बीच ट्रेड डील पर सील कभी भी लग सकती है। दूसरी तरफ पश्चिम एशिया में भी स्थिति अब पूरी तरह नियंत्रण में दिख रही है, जिसका असर दुनिया भर के बाजारों पर आज भी दिखा और सेंसेक्स सुबह तेईस अंकों की तेजी के साथ खुला, लेकिन दिसंबर महीने में महँगाई दर के जो आंकड़े सामने आए उसका दबाव share bazar में भी दिखाई दिया। कल शाम को खुदरा महँगाई और खाद्य महँगाई के आंकड़े जारी किए गए थे। खुदरा महँगाई सात दशमलव तीन पाँच प्रतिशत और खाद्य महँगाई चौदह प्रतिशत तक पहुंच गई, जो मोदी सरकार के साढ़े पाँच साल के कार्यकाल में सबसे ज्यादा है। और आज सुबह थोक महँगाई के आंकड़े भी जारी कर दिए गए, जिसमें बताया गया कि दिसंबर में थोक महँगाई दो दशमलव पाँच नौ प्रतिशत रही, जबकि नवंबर में ये सिर्फ जीरो दशमलव पाँच आठ प्रतिशत थी। महँगाई में आए उछाल से सेंसेक्स दबाव में आ गया और जल्द ही ये लाल निशान पर पहुँच गया। दिन भर सेंसेक्स में उठापटक मची रही, कभी ये लाल निशान पर तो कभी हरे निशान के बीच घूमता रहा। इस दौरान ये इकतालीस हजार नौ सौ चौरानवे अंक के अब तक के उच्च स्तर और इकतालीस हजार सात सौ इकहत्तर अंक के दिन के निचले स्तर तक पहुंचा, लेकिन बाजार बंद होने से पहले एक बार फिर निवेशकों ने सेंसेक्स में भरोसा दिखाया, जिसमें सेंसेक्स तिरानवे अंकों की तेजी के साथ इकतालीस हजार नौ सौ तिरपन अंक पर बंद हुआ। सेंसेक्स की ये अब तक की रिकॉर्ड क्लोजिंग है। सेंसेक्स की तीस में से सत्रह कंपनियों के शेयर तेजी में और तेरह की गिरावट के साथ बंद हुए। सबसे ज्यादा तेजी हीरा मोटर्स में दो दशमलव एक पाँच प्रतिशत की रही, जबकि गिरावट वाले शेयरों में सबसे ज्यादा गिरावट इंडसइंड बैंक के शेयर में तीन दशमलव आठ पाँच प्रतिशत की रही। NIFTY की शुरुआत भी तेजी के साथ हुई और ये तीन अंकों की तेजी के साथ बारह हजार तीन सौ तैंतीस पर खुला। आज ये बारह हजार तीन सौ चौहत्तर के उच्चतम और बारह हजार तीन सौ नौ के निचले स्तर तक पहुंचा और बाद में तैंतीस अंकों की तेजी के साथ बारह हजार तीन सौ बासठ अंक पर बंद हुआ। NIFTY में शामिल पचास में से तीस कंपनियों के शेयर तेजी में और बीस की गिरावट में बंद हुए। विदेशी बाजारों की बात करें तो ब्रिटेन का एफ टी एस ई जीरो दशमलव तीन सात प्रतिशत, जर्मनी का डैक्स जीरो दशमलव एक चार प्रतिशत, जापान का निक्की जीरो दशमलव सात तीन प्रतिशत और दक्षिण कोरिया का कॉस्पी जीरो दशमलव चार तीन प्रतिशत की बढ़त में रहा, जबकि हांगकांग का हैंगसेंग जीरो दशमलव दो चार प्रतिशत और चीन का शंघाई कंपोजिट जीरो दशमलव दो आठ प्रतिशत उतर गया। DBLIVE की रिपोर्ट।